ये एक बड़ फी से मेरे नियोजी टीचर ने यूटूब और जरोम आप सभी सिक्चक सांतियों का स्वागत है देखते हैं सिक्चाई वाक्स एक बड़ी अपडेट आपको बता दे कि परखंड में एक सती सिक्चकों का कटा बेतन मचा हरकम क्योंकि या जो बेतन कटा है आपको तो आई देखते हैं वीडियों को बिस्तार से आपको बता दे कि ठाकूर गंज में दो घंटे के स्कूल में भी गैर हाजिर हो रहे हैं सिक्चक वाट्साप ग्रूप जांच के बाद एक सती सिक्चकों का बेतन काटा गया बीयों के द्वारा गर्मियों की छुटी के मदे नजर देखते हुए दो घंटे का ही स्कूल संचालन किया जा रहा है फिर भी साइकलों सिक्चक अनुपस्तित हो रहा है एक अभियान के तहत केवल वाट्साप ग्रूप की जांच के बाद ठाकूर गंज परखंड के एक सती सिक्चकों के सिक्चकों के बेतन में हाजरी दक्च का संचालन हो रहा है इसके लिए सिक्चकों को सुबह आठ बजे आने का फरमान जारी किया गया है 14 अपरेल से जारी आदेश के बाद आपको विद्याले समय संचालन आठ बजे से 10 बजे तक हो रहा है उसके बाद भी स्कूल में आये बच्चों को मध्यान भोजन ख पस्ट आदेश बावजूद सिक्चकों का मनमानी से एसकूल आना जाना था जिसके बाद ठाकूरगांग परखंड के परखंड सिक्चापदादीकारी ने सक्त रवाईये अपनाते हुए 3 माई को सुबह 8 बच के 15 मिनट पर वाटसाप गुरूप बंद कर दिया और जिसमें एसकूलों के हेड मास्टर के फोटो भेजना होता था अवर उसके बाद जांच के करम में 130 सिक्चकों के सभी सिक्चकों के एक दिन का हाजरी काटने का आदेश नेरगट किया गया है जो की वाटसाप गुरूप यह बनाया गया है वह आपको फोटो खीच कर सुबह सावे 8 बज़े तक डालने के लिए आदेशित किया गया था उसके बावजूद भी लगतार सिक्चक गरहाजीर हो रहे हैं जांच के बाद यह मामला परकास में आया है तो यह ठाकूर गंज के 130 सिक्चकों का बेतन काटने का आदेश जारी किया गया है बीयों के द्वारा थे वीड झालनτε चालना का बावबित किया रह पावज।